स्वागत है आपका हमारे चैनल Yoga Education India में। विद्यार्थियों, जैसा कि हम घेरण्ड संहिता समझ रहे हैं, घेरण्ड संहिता में पांचवा उपदेश चल रहा है, उसी क्रम से आगे बढ़ते हुए, और पांचवा उपदेश कौन सा? प्राणायाम का। तो उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए विद्यार्थियों, आज हम समझेंगे प्राणायामों के विषय में विस्तार से, और इसमें मैं आपको सहित प्राणायाम के विषय में इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाली हूँ। अगले वीडियो में सूर्य भेदी के बारे में बताऊँगी अच्छे से। तो इससे पहले मैंने क्या समझाया आप सभी को, क्योंकि प्राणायाम से पहले इन्होंने चार चीज़ों को समझने के लिए सबसे पहले बताया था। वो चार क्या हैं, यानी सबसे पहले स्थान सेलेक्ट करें, उचित समय समझें और मिताहार का पालन करें, नाड़ी शुद्धि, सबसे पहले नाड़ी शुद्धि कर लें, उसके बाद प्राणायाम करें। तो यह क्वेश्चन पूछा जरूर जाता है, आप इसको नोट कर सकते हैं कि स्थान, समय, मिताहार, नाड़ी शुद्धि, और क्रम से ही नोट करेंगे। चलिए, और यह इनका जो है आठ प्रकार का जो तो प्राणायाम बताया है इन्होंने, ये भी नोट कर लें। सहित सहित प्राणायाम, सूर्यभेदी, उज्जयी प्राणायाम, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा और केवली कुंभक। आप इसको जो है प्राणायाम में इनके पीछे प्राणायाम लगा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, सहित प्राणायाम को अच्छे से समझते हैं विद्यार्थियों। सहित प्राणायाम कितने प्रकार के हैं? दो प्रकार के, नोट करें, सगर्भ और निगर्भ। विद्यार्थियों, सगर्भ बीज मंत्र का जप करते हैं। जब सगर्भ प्राणायाम करते हैं तो बीज मंत्र का जप करते हुए किया जाता है, और निगर्भ बीज मंत्र का जप के बिना किया जाता है। ये पॉइंट नोट कर लें। ये दो प्रकार के हैं, लेकिन जो सगर्भ और निगर्भ है तो सगर्भ में बीज मंत्र का उपयोग किया जाता है, बीज मंत्र का जप करते हुए किया जाता है प्राणायाम, और निगर्भ बिना जप के किया जाता है, यानी बिना बीज मंत्र के जप के किया जाता है। इतना अंतर है दोनों में। चलिए अब ध्यान से सगर्भ प्राणायाम समझें विद्यार्थियों। सुखपूर्वक कौन सा आसन इन्होंने बताया है? पद्मासन। सुखपूर्वक पद्मासन आदि किसी आसन में अथवा सुखासन में पूर्व या उत्तर दिशा की ओर बैठकर रजोगुण प्रधान आ रजोगुण प्रधान आ बीजयुक्त ब्रह्मा का ध्यान करें। इन्होंने पहले बताया आप पद्मासन में बैठें या सुखासन में बैठें, जिसमें आपको सुविधा हो। कुल मिला के ये बताते हैं, जिसमें आपको सुविधा हो उसमें बैठें, जितने यानी लंबे समय तक स्थिरतापूर्वक बिना हिले हिले डुले बैठ सके उस आसन में आप बैठें। आप ये अपने सुविधा के अनुसार या तो पूर्व की तरफ मुख करके बैठें या उत्तर दिशा में करके बैठें, दो दिशाओं का ये भी ध्यान रखो, ये भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। और रजोगुण प्रधान, ये जो रजोगुण प्रधान आ बीज युक्त बीज युक्त ब्रह्मा का ध्यान करें, बीज युक्त जो ये आ नोट कर लें और ब्रह्मा का ध्यान करना है इसमें। फिर आगे बताते हैं कि साधक सोलह मात्राओं में यानी सिक्सटीन। सोलह मात्राओं में चंद्र नाड़ी से पूरक करें। सबसे पहले चंद्र नाड़ी से पूरक करना है, सोलह मात्राओं तक का समय होना चाहिए। तथा पूरक के बाद कुंभक से पहले उड्डियान बंद लगाएँ। ये ध्यान दें कि इन्होंने कहा है कि पूरक करें, कहा पूरक करें, साधक के लिए बता रहे हैं कि सोलह मात्राओं में चंद्र नाड़ी से यानी लेफ्ट नोज से पूरक करें तथा पूरक के बाद कुंभक से पहले, पूरक के बाद देखो पूरक के बाद पूरक तो करना है, लेकिन पूरक के बाद कुंभक से पहले उड्डियान बंद लगाएं, ये ध्यान रखें। उसके बाद सत्वगुण विष्णु, उसके बाद सत्वगुण विष्णु और कृष्ण वर्ण उकार का ध्यान करके चौंसठ मात्रा में कुंभक करते हुए वायु को अंदर, तदंतर उसके बाद तमोगुण में शिव और शुक्ल वर्ण मकार का ध्यान करके बत्तीस मात्रा में विधि पूर्वक रेचक करें। इन्होंने क्या बताया, सबसे पहले तो आसन बता दिया कि आपको किस तरह बैठना है और रजोगुण प्रधान का ध्यान करके आ यानी बीजयुक्त ब्रह्मा का ध्यान करें। उसके बाद सोलह मात्राओं तक पूरक करना है लेफ्ट नाड़ी से यानी चंद्र नाड़ी से, और पूरक के बाद कुंभक से पहले, यह ध्यान रखें पूरक के बाद कुंभक से पहले उड़ियान बंद आपको लगाना। उसके बाद सत्यगुण विष्णु, जो सत्यगुणी विष्णु हैं, विष्णु का ध्यान करें और कृष्ण वर्ण उकार का ध्यान करके चौंसठ मात्रा में कुंभक करें, यानी सिक्सटी फोर मात्रा काल तक कुंभक करना है आपको। करते हुए वायु को अंदर रोकें, कुंभक का मतलब यही हुआ कि आयु वायु को अंदर रोकें, उसके बाद बाहर भी तो निकालना है, तो उसके बाद तमोगुणमय शिव, तमोगुणमय शिव और शुक्ल वर्ण मकार का ध्यान करके, यानी शिव और शुक्ल वर्ण मकार का ध्यान करके बत्तीस मात्रा में विधि पूर्वक रेचक करें, यानी थर्टी टू, ये ध्यान रखें। विद्यार्थियों उपयुक्त जो ये विधि बताई है इससे पूरक कुंभक रेचक, जब आप पूरक कुंभक रेचक कर लेंगे, करने के बाद पुनः उसी क्रम से बीज मंत्र के सूर्य नाड़ी से पूरक करें, फिर कुंभक करके चंद्र नाड़ी से रेचक करें। यानी जब ये प्रक्रिया आप अपना लेंगे, उसके बाद उसी विधि से आप पहले इसमें सबसे पहले सबसे पहले लेफ्ट से श्वास को भरना, ये ध्यान रखें, पहले सबसे पहले लेफ्ट नोज से श्वास भरना है, लेकिन उसके बाद ये एक एक प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, उसके बाद राइट नोज से श्वास को भरना है अंदर और उसी प्रक्रिया से करना जो इसमें ऊपर बताया गया। उपयुक्त मतलब यही हुआ जो पहले ऊपर बताया जा चुका है।
इतना आपने समझ लिया। अब आगे समझें, तर्जनी और मध्यमा अंगुलियों का प्रयोग ना करते हुए, देखो अब ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किन अंगुलियों का प्रयोग नहीं करना है। तर्जनी और मध्यमा, यानी तर्जनी ये हुई, मध्यमा ये हुई। तर्जनी और मध्यमा अंगुलियों का प्रयोग ना करते हुए कनिष्ठा, कनिष्ठा, अनामिका और अंगूठे के प्रयोग, अंगूठे के द्वारा नासिका के दोनों मार्गों के बारे में, मार्गों से, मार्गों से बारी बारी से दबाकर अनुलोम और विलोम द्वारा बार बार पूरक और कुंभक करके सबीज प्राणायाम सिद्ध करें। यानी जैसे आप अनुलोम विलोम करते हैं, लेफ्ट से और राइट से करते हैं, तो लेकिन इसमें अंगुलियों को बताया है, ये इम्पोर्टेंट है। अब इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ग्रंथ के बारे में पूछा जा सकता है, ऋषि के बारे में पूछा जा सकता है, किन अंगुलियों का प्रयोग नहीं करना यह पूछा जा सकता है। तो ये आप ध्यान से समझ लें कि तर्जनी और मध्यमा अंगुलियों का प्रयोग ना करते हुए कनिष्ठा, अनामिका और अंगूठे के द्वारा नासिका के दोनों मार्गों से बारी बारी से दबाकर दोनों मार्गों को दोनों मार्गों को बारी बारी से दबाकर अनुलोम और विलोम द्वारा बार बार पूरक और कुंभक करके सबीज प्राणायाम। देखो क्या बता रहे हैं, सबीज प्राणायाम सिद्ध करें। सबीज बीज मंत्र के साथ है ना, इसलिए सबीज प्राणायाम सिद्ध करें। और हाथ को, हाथ को किस तरह बनाना है, देखो अगर, अगर नहीं समझ में आया तो हाथ आप देख सकते हैं, इस तरह बनाना है। ये जो है ये हो गई तर्जना, ये हो गई मध्यमा, तो इसको यहाँ पर लगाकर ऐसे, ये ऐसे ऐसे अनुलोम विलोम यानी की प्रक्रिया अपनानी, यही बता रहे हैं। तो तर्जनी हट गई ना, मध्यमा हट गई, तो इस, इसको इस तरह मोड़ लेंगे और इस दिशा में रखेंगे हाथ को। चलिए आगे समझें। और निर्गम, ये आपने सभी प्राणायाम सिद्ध करें, इतना प्रक्रिया करेंगे तो आपका सभी प्राणायाम सिद्ध हो जाएगा। अब निर्गम, निर्गम में क्या है, प्राणायाम में पूरक, कुंभक और रेचक बीज मंत्र के बिना किया जाता है। यानी निर्गम प्राणायाम में सगर्भ में बीज के मंत्र के साथ किया जाता है। आप इसके नाम से भी ध्यान रखें, सगर्भ साथ में, निगर्भ यानी बीज मंत्र के बिना, नी नी से समझ नमज समझ सकते हैं। चलिए आगे ध्यान से समझें क्योंकि इसमें से भी क्वेश्चन आता है काफ़ी। देखो प्राणायाम में पूरक, कुंभक और रेचक में समय का अनुपात है यानी रेशो क्या होना चाहिए, ऊपर बताया ही मैंने, उसी अनुसार वन फोर टू का है। ये नोट करें, ये पूछा जा सकता है कि प्राणायाम में पूरक, कुंभक और रेचक में समय का अनुपात क्या होगा, वन फोर टू। यानी ये हुआ पूरक, श्वास को जब अंदर भरेंगे तो ये पूरक, जब श्वास को अंदर रोकेंगे भरकर तो कुंभक, और जब बाहर निकालेंगे तो रेचक। तो ये हुआ वन फोर टू। चलिए आगे समझें। अर्थात पूरक से कुंभक में, पूरक से कुंभक में चार गुना समय, रेचक में दो गुना समय। ठीक, पूरक में अब आप सोचेंगे ये वन फोर टू का क्या भाई, क्या बात है, इसमें कैसे करना है? तो ये पॉइंट आप समझें कि पूरक से कुंभक में चार गुना समय, पूरक से कुंभक में चार गुना समय हो नहीं हो, हो गया ना वही, और रेचक में टू है दो गुना, समझ लिया होगा। इस प्रकार इस प्रकार विद्यार्थियों उत्तम, मध्यम, अधम नोट करें। इस प्रकार उत्तम में पूरक बीस मात्रा, बीस यानी ट्वेंटी मात्रा, कुंभक एट्टी मात्रा काल तक और रेचक चालीस मात्रा काल तक। यानी उत्तम में जब पूरक, उत्तम पूरक है यानी सबसे बेस्ट है उत्तम। उत्तम उत्तम का मतलब समझते होंगे आप कि उत्तम में बीस मात्रा काल यानी समय तक, कुंभक में अस्सी मात्रा काल तक यानी एट्टी, और रेचक में चालीस मात्रा काल तक। और मध्यम है, मध्यम में पूरक सोलह यानी सिक्सटीन और यानी पूरक, और कुंभक में सिक्सटी फोर और रेचक में थर्टी टू। और अधम में, अधम प्राणायाम में पूरक ट्वेल्व और कुंभक फोर्टी एट और रेचक ट्वेंटी फोर मात्रा काल तक होना चाहिए साधकों का। दोबारा समझ लें कि देखो तीन पार्ट में है, इन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, कर दिया है। ये इम्पोर्टेंस बता रहे हैं। जैसे कि उत्तम, अगर ये जो उत्तम में पूरक करेंगे आप तो बीस मात्रा काल का होगा, और कुंभक करेंगे तो अस्सी मात्रा काल का होना चाहिए, और रेचक चालीस मात्रा काल का होना चाहिए। और मध्यम वह है जो पूरक सोलह मात्रा तक किया जाता है, कुंभक चौंसठ मात्रा तक काल तक किया जाता है, रेचक बत्तीस मात्रा काल तक किया जाता है। और अधम है यानी तीसरे नंबर, तीसरा नंबर इसका अधम प्राणायाम है, पूरक बारह मात्रा काल तक किया जाता है, कुंभक अड़तालीस मात्रा काल तक किया जाता है और रेचक चौबीस मात्रा काल तक किया जाता है। इस प्रकार इसका क्रम भी आप नोट करें। फर्स्ट है उत्तम, सेकंड है मध्यम, मध्यम बीच में है ये नाम से समझ सकते हैं, और अधम नीचे तीसरे नंबर पर। तो उत्तम, मध्यम, अधम। इस प्रकार प्राणायाम के कितने भेद बताए इन्होंने? तीन प्रकार के, उत्तम, मध्यम, अधम। ये आप नोट कर लें। देखो अब इसके जो है लाभ कैसे बताते हैं। अधम में शरीर में पसीना आता है, उत्तम तो अब आप कंफ्यूज हो सकते हैं। देखो यहाँ आप उत्तम मध्यम अधम क्रम है, ठीक, ये सबसे सबसे जो बेस्ट होता है उसको प्रथम स्थान पर रखा जाता है। बीच ये तो बस मध्यम के नाम से समझ सकते हैं, बीच में है, और अधम, अधम से समझ सकते हैं कि सबसे नीचे है। तो अब लेकिन जब स्टार्टिंग करेंगे तुरंत तो ऊपर स्थिति में पहुंच नहीं जाएंगे, तुरंत तो आपको सिद्धि प्राप्त हो नहीं जाएगी। तो इस प्रकार अब ये क्रम इस तरह रखा गया है। इसमें इस तरह जब आप उसमें सिद्धि पाएंगे प्राणायाम करते करते, तो इस प्रकार जैसे सबसे पहले भाई थोड़ी सी सिद्धि मिलेगी ना, उसके बाद और मिलेगी, उसके बाद बेस्ट हो जाएंगे आप। इस तरह इसका क्रम इधर ऐसे लिखा गया है, अधम मध्यम उत्तम। तो आशा करते हैं समझ लिया होगा आपने। तो देखो अधम में जब आप पहुंचते हैं शरीर में पसीना आता है, मध्यम में मेरुदंड में कंपन होता है, उत्तम में योगी भूमि से ऊपर उठ जाता है। तीन प्रकार के होते हैं, ये समझ लो। लेकिन आप के आपके माइंड में ये हो सकता है कि योगी भूमि से ऊपर उठ जाता है उत्तम में, तो देखो भूमि से उठने का मतलब ये नहीं कि वो उड़ना शुरू कर देगा। इसका मतलब ये हुआ कि आप हल्का महसूस करना शुरू करते हैं, आपको थोड़ा सा लग रहा है कि आपको दो एक दो इंच ही महसूस हो रहा है कि आप लग, को लग रहा है कि आप थोड़ा सा ऊपर उठ गए हैं, वही काफ़ी है। ऐसा नहीं है कि जो है आप उड़ना शुरू कर देंगे। ये दिमाग में ये अगर भ्रांतियाँ हैं दिमाग में अगर कोई फैला रहा तो गलत है। सिर्फ इतना होगा कि शरीर में पसीना आता है भाई, पर अगर प्राणायाम शुरू करेंगे आप तो पसीना तो आएगा, कंपलसरी सभी को आता है। मेरुदंड में दूसरा है, जब उसमें ज़्यादा सिद्धि प्राप्त कर लेंगे तो मेरुदंड में कंपन होता है, और जब उत्तम अवस्था में पहुंच जाएंगे आप तो योगी भूमि से ऊपर उठ जाता है। ये आप नोट करें। अब प्राणायाम साधना के लाभ नोट कर लें। ये तो स्थिति थी तीन तीन प्रकार की। आप प्राणायाम साधना के लाभ नोट कर लें, और ये भी लाभ ही विद्यार्थियों। साधक आकाश में गमन कर सकता है, जैसा कि उत्तम बताया नहीं कि योगी भूमि से ऊपर उठ सकता है, तो इसमें यह है पहला है साधक आकाश में गमन कर सकता है। तो साधक आकाश में गमन कर सकता है, ठीक है, लेकिन इसका मतलब नहीं कि वो उड़ेगा हेलीकॉप्टर की तरह, ऐसा नहीं है। आकाश का मतलब आकाश हर तरह फैला हुआ है, थोड़ा सा भी अगर स्पेस है तो वो आकाश है, वो थोड़ा सा भी ऊपर उठ जाता है तो समझ लो आकाश में गमन कर रहा है या हल्का महसूस कर रहा है कोई इसमें। और बस आप समझने की कोशिश करिए इसको, और ये पॉइंट नोट कर लीजिए क्योंकि पॉइंट ही पूछा जाता है और समझ लेंगे तो आपको अच्छे से याद रहेगा। हमारे कहने का ये मतलब है। और उसके बाद सभी वर्तमान और भावी रोग नष्ट हो जाते हैं, सभी प्रकार के रोग नष्ट हो जाते हैं। प्राण शक्ति कुंडलिनी जागरण होता है, प्राण शक्ति कुंडलिनी जागरण होता है। समाधि में सिद्धि मिलती है।
चित्त में अपूर्व आनंद का अनुभव होता है तथा योगी पूर्ण रूप से सुखी होता है। कितने लाभ बताए इन्होंने? छह प्रकार के लाभ बताए। साधक आकाश में गमन कर सकता है, उसके सभी वर्तमान और भावी रोग जो आने वाले हैं, भावी बने आने वाले हैं या आ रहे हैं या कुछ भी है, किसी सभी प्रकार के रोग मतलब नष्ट हो जाते हैं, यानी कि जो अभी आए नहीं वो भी नष्ट हो जाते हैं। प्राण शक्ति कुंडलिनी का जागरण होता है, प्राण कुंडलिनी का जागरण हो सकता है, ये भी नोट करें। समाधि में सिद्धि मिलती है, समाधि में सिद्धि प्राप्त होती है। चित्त में अपूर्व आनंद का अनुभव होता है, आनंदमय आपका चित्त रहता है और योगी पूर्ण रूप से सुखी होता है। जब आनंद प्राप्त होगा तो भाई वो सुखी हो जाएगा। तो आ, आपने अच्छे से समझ लिया होगा सहित प्राणायाम, ठीक। और जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करें, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। खुद देखिए, दूसरे बच्चों को भी शेयर करिए ताकि आपके साथ साथ दूसरे बच्चों को भी लाभ प्राप्त होता रहे। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं वीडियो अपलोड करूँ तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। और इसके बाद मैं सूर्यभेदी प्राणायाम को बताने वाली हूँ अगले वीडियो में, कल वाले वीडियो में। तो धन्यवाद।